नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेश शुक्ला और मेरे चैनल Dr Jyotish में आपका स्वागत है। इसमें एक मई से गुरु के गोचर में चेंज हो रहा है। गुरु के गोचर में चेंज होने से जो आपके बारहों के बारहों घर हैं वो कहीं ना कहीं एक्टिवेट हो जाते हैं, यानी कहीं पर नुकसान होता है, कहीं पर फायदा होता है। तो आपको पता होना चाहिए। और गुरु का जो गोचर है वो होता भी साल भर के लिए है। एक भाव में, एक घर में वो एक साल तक रहते हैं। कुछ राशियों को लाभ होता है, कुछ को हानि होती है। मैं कहूँ कि लाभ ही लाभ होता है, ऐसा नहीं है, ये सच्चाई नहीं है। सच्चाई कुछ अलग है। हाँ, गुरु ज़्यादा हानि नहीं करते हैं, ये बात तो एकदम सही है, लेकिन कहीं ना कहीं तो नुकसान होता ही है। नुकसान कहाँ पर होता है कि अगर आपकी लग्न कुंडली में गुरु अस्त हैं, नीच के हैं, तो वहाँ आपको नुकसान के सामना करना पड़ जाएगा। फिर गुरु गोचर में कितने भी अच्छे घर में गोच करेंगे, भ्रमण करेंगे, आपको लाभ होने की संभावना उतनी नहीं रहेगी। जैसे बाकी लोग बताते रहते हैं कि नहीं, गुरु का गोचर होगा तो यहाँ फायदा होगा, यहाँ फायदा होगा, बारह घर एक्टिवेट हो जाएँगे, बारह घर फायदा हो जाएँगे। एक्टिवेट तो होंगे, लेकिन बारह घरों में फायदा नहीं होगा। कुछ ही राशियां होंगी जहां पर वो लाभ प्राप्त करेंगे। तो इससे संबंधित मैं आपको बताने जा रहा हूं। जो सबसे पहली राशि है वो है कन्या राशि। जो कन्या राशि में है इसमें नुकसान नहीं होगा साल भर के लिए। अब कन्या राशि में लाभ कहां पर होगा? कन्या राशि में धर्म के क्षेत्र में ये लोग आगे बढ़ेंगे, धर्म की स्थापना करेंगे। देश विदेश की जो रुकी हुई इनकी यात्राएं हैं वो पूरी हो जाएंगी। देश भ्रमण भी हो सकता है। पिता से इनको अच्छा सहयोग मिलेगा। पिता से अगर ट्यूनिंग नहीं बैठ रही है वो भी इस समय सब ठीक हो जाएगा। पिता से अगर थोड़े संबंध मधुर नहीं हैं तो वो भी ठीक हो जाएंगे। पैसे का आवागमन रहेगा, गमन तो कम, यानी पैसे जाने की संभावना कम है, आने की संभावना पूर्ण रहेगी। पैसे से संबंधित जो भी रुके हुए काम हैं वो इनके पूर्ण हो जाएंगे। इसके बाद दूसरी नंबर आती है, यानी कन्या राशि वालों को लाभ होगा। अब आती है कर्क राशि।
फिर मैं कहना चाहता हूँ कि मैं कहूँ कि छप्पर फाड़ के, छप्पर फाड़ के तो नहीं मिलेगा, मिलेगा। कर्क राशि वालों को भी इस साल पिछले साल की तरह, पिछले साल भी कर्क राशि को फायदा हुआ था, इस बार भी कर्क राशि वाले फायदे में रहेंगे। इस बार किन किन क्षेत्रों में और कौन से बारह घर जो हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे, चालू हो जाएंगे उनके, तो उसमें से जो राज्य पक्ष से संबंधित उनके काम हैं, रुके हुए काम हैं, वो उनके पूर्ण हो जाएंगे। अगर राज्य संबंध, राज्य से संबंधित कोई उनका रुका काम है वो पूर्ण हो जाएगा। और पैसे के मामले में इस साल भी ध्यान दीजिएगा, कर्क राशि वाले पिछले साल भी पैसे के मामले में कोई नुकसान नहीं खाए थे, इस बार भी उनको पैसे से संबंधित कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन मैं फिर बता दूं कि जिनके में गुरु नीच के हैं, लग्न कुंडली में या नवांश में, उनको बहुत ज़्यादा लाभ नहीं होगा। इसके बाद जो है कर्क राशि तक हो गया हमारे पास। इसके बाद आती है सिंह राशि। तो सिंह राशि में दोस्तों से सहयोग मिलेगा और जो उनकी सभी इच्छाएं हैं वो पूर्ण हो जाएंगी। सिंह राशि वाले भी दो साल से पैसे से संबंधित मामलों में मौजी कर रहे थे। अब आती मिथुन राशि। मिथुन राशि का ध्यान दीजिएगा। मिथुन राशि वाले पैसे से संबंधित इस बार उनके नुकसान होगा। खर्चे किसी ना किसी तरह से मुंह उठाए खड़े हो जाएंगे। फिजूल के खर्चे, ऐसे खर्चे जो आपने गणना ही नहीं करी है, वहां पर वो पैसे मतलब आपके व्यय होंगे। तो पैसे के हिसाब से ये नुकसानदेह रहेगा इनका, मिथुन वालों का। बाकी सब ठीक रहेगा, लेकिन पैसे, क्योंकि 80% आपकी ज़रूरतें पैसे से पूरी होती हैं, तो पैसे को इस बार वो संभाल के, क्योंकि वो तीन साल से मौज कर रहे थे पैसे के मामले में, तो इस बार थोड़ा सा मिथुन राशि वाले पैसे के मामले में ध्यान दें, क्योंकि खर्चे कहाँ से आएंगे आपको पता भी नहीं लगेगा। और ये खर्चे जरूरी वाले नहीं है, जरूरी तो आपके होने ही होने हैं। बच्चे की फीस देनी है वो देनी देनी है, बिजली का बिल देना है देना ही देना है, टैक्स देना है वो देना ही देना है। लेकिन खर्चे कहाँ से, जो फिजूल के खर्चे हैं, गाड़ी का टायर फट जाए, शीशा टूट जाए, ऐसे खर्चे जिसकी आपने गणना नहीं करी है। तो मिथुन राशि वालों के लिए ये रहेगा। तो ये चार राशि वाले थे जिनके बारे में बताना बहुत ज़रूरी था। तो ये चार राशि वाले ध्यान दें, जिनके मैं फ़ायदा बताया है वो फ़ायदा, और जो नुकसान है वो नुकसान की तरफ भी ध्यान दें। तो इसी के साथ मुझको विदा दीजिए। नमस्कार।